भारत को सोने की चिड़िया क्यों कहते हैं? जब हम भारत के इतिहास की बात करते हैं तो बात कुछ अंग्रेज़ों के समय पर आकर रुक जाती है। कुछ लोग थोड़ा ज़्यादा जानने की कोशिश करते हैं तो उनको भारत के मुस्लिम शासक तक की ही जानकारी मिल पाती है। असल में भारत के सच्चे इतिहास को हमारी पुस्तकों से हटा दिया गया है। किताबों में जो लिखा गया है, सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम शासन और अंग्रेज़ी लुटेरों तक ही सीमित है। भारत के इतिहास की कुछ बातें जो शायद आपने नहीं पढ़ा होगा, लेकिन इसको पढ़ना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। आज हम जानेंगे भारत को सोने की चिड़िया क्यों कहा जाता था और भी कई ऐसी बातें जो साबित करती हैं कि भारत 2000 साल पहले विश्व गुरु था। हेलो मित्रों, मैं मौर्यवंशी सर्वेश आप सभी का स्वागत करता हूँ मौर्य एक शासक परिवार में। भारत व्यापार में सबका बाप था। सन 1840 तक का भारत जो था उसका विश्व व्यापार में हिस्सा चौंतीस प्रतिशत था। अंग्रेज़ों से पहले जब मुस्लिम आए थे तो भारत मसालों का विश्व में सबसे बड़ा निर्यातक था। दुनिया के कुल उत्पादन का चौवालीस प्रतिशत भारत में पैदा होता था और दुनिया के कुल कमाई में भारत का हिस्सा अट्ठाईस प्रतिशत था। यह बात अंग्रेज़ों को बहुत बुरी लगी थी और वह व्यापार करते हुए भारत पर राज करने की नीति अपनाने लगे और भारत के राजाओं में आपसी फूट डालने का कार्य प्रारंभ कर दिया और राजनीति करना शुरू कर दिए, जिससे अंग्रेज़ों ने धीरे धीरे अपना वर्चस्व जमा लिया और कई तरह के टैक्स भारत पर लगाए, जिसमें अंग्रेज़ों ने सबसे पहला कानून बनाया सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी एक्ट और टैक्स तय किया गया 350 प्रतिशत, मतलब सौ रुपये का उत्पादन हो तो 350 रुपये एक्साइज ड्यूटी देना होगा। फिर अंग्रेज़ों ने सामान के बेचने पर सेल टैक्स लगाया और वो तय किया गया 120 प्रतिशत, मतलब सौ रुपये का माल बेचो तो 120 रुपया सीएसटी दो।
फिर एक और टैक्स आया, इनकम टैक्स, और वो था सत्तानवे प्रतिशत। मतलब सौ रुपये कमाया तो सत्तानवे रुपये अंग्रेज़ों को दो। इस तरह से अंग्रेज़ों के आगमन से पहले भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था। यह भारत का वह इतिहास है जो लोगों को इसलिए पता नहीं है क्योंकि वह किताबों में है ही नहीं। भारत पर मुस्लिम आक्रमणकारी इतिहास बाप्पा रावल के आक्रमणों से मुस्लिम शासक इतने भयभीत हुए कि अगले 300 सालों तक वे भारत से दूर रहे। लेकिन भारत का सच्चा इतिहास हमको पढ़ाया ही नहीं जाता है। मुस्लिम लुटेरों को कई भारतीय योद्धाओं ने कई सालों तक लगातार हराया था। महमूद गजनवी ने 1002 से 1017 तक भारत पर कई आक्रमण किए, पर हर बार उसे भारत के राजाओं से कड़ा उत्तर मिला था। गजनवी ने सोमनाथ पर भी कई आक्रमण किए और इसको सत्रहवें युद्ध में सफलता मिली थी। भारतीय राजाओं के निरंतर आक्रमण से वह वापस गजनी लौट गया और अगले सौ सालों तक कोई भी मुस्लिम आक्रमणकारी भारत पर आक्रमण नहीं कर पाया था। आज हम लोग पश्चिम की तरफ़ देखकर कहते हैं कि वो तो विकसित राष्ट्र है और हम विकासशील। फिर हम अतीत के सपनों में खो जाते हैं और खुद को दिलासा देने के लिए कहते हैं कि हम कभी विश्व गुरु थे, दुनिया हमें सोने की चिड़िया कहता था। हम विकास के नाम पर स्वयं को धोखा दे रहे हैं। हमारी सरकारें विदेशी कंपनियों के भरोसे सोच रही हैं कि देश सुधर जाएगा। सेवा क्षेत्र से लेकर उत्पादन क्षेत्र तक विदेशी कंपनियों का बोलबाला बढ़ता जा रहा है। चाहे इंश्योरेंस सेक्टर हो या दवा बनाने की कंपनियाँ, हर जगह हम यही सोच रहे हैं कि बाहर की कंपनी आ जाए और हमारा उद्धार करे। परंतु जब तक आप दुनिया भर के चेले बने रहेंगे, तब तक विश्वगुरु आप बन ही नहीं सकते। सोचने की बात यह है कि पूरी दुनिया में आज भी टैलेंट के मामले में भारत के इंजीनियर्स, डॉक्टर्स, वैज्ञानिक, अर्थशास्त्री वगैरह छाए हुए हैं। अगर वो अमेरिका और ब्रिटेन को विकसित राष्ट्र बना सकते हैं तो भारत को क्यों नहीं? समस्या ये है कि हम अपने टैलेंट और अपने पुराने स्टाइल अर्थात अपनी योग्यता और पुराने तरीके पर भरोसा ही नहीं कर रहे हैं। हमें लगने लगा है कि विकास का एक ही रास्ता है जो पश्चिम के देशों ने अपनाया है और इसीलिए हम भी आँख बंद करके उनका अनुसरण करने लग गए। अब तो भारत में विदेशी विश्वविद्यालय भी खुलने वाले हैं। हम भूल गए कि नालंदा और तक्षशिला जैसे महाविद्यालय ने दुनिया को उस समय ज्ञान दिया जिस समय ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज के बारे में किसी ने कल्पना भी नहीं की होगी। साथियों, भारत को सोने की चिड़िया इसलिए नहीं कहा जाता था कि हमारे यहाँ कोई बहुत बड़े बड़े कारखाने करते थे, कोई टाटा या अंबानी की तरह बड़े बड़े उद्योगपति हुआ करते थे। वास्तव में हमारे यहाँ घर घर में उद्योग और घर घर में उद्योगपति हुआ करते थे, यानी कि लघु उद्योगों का जोर था। हम कपास, काली मिर्च, गरम मसाले, अनेक प्रकार की धातुओं से बने औजार आदि दुनिया भर में भेजते थे और बदले में वहाँ से सोना लेकर आते थे। इसीलिए हमारे यहाँ का गोल्ड स्टोर अर्थात सोना भंडार बढ़ गया था। भारत में इतना सोना इकट्ठा हो गया दुनिया के किसी भी देश में नहीं था। यही वजह थी कि हमें दुनिया सोने की चिड़िया कहने लगा। और एक खास बात ये थी कि ये सारा सोना किसी एक सरकार के पास नहीं था, बल्कि सामान्य रूप से जनता में बटा हुआ था। इसके पीछे कारण यह था कि घर घर में उद्योग हुआ करते थे और घर घर में उद्योगपति। भारत की सभ्यता कुछ नौ हजार वर्ष पुरानी है। इतनी पुरानी सभ्यता आज तक अपना अस्तित्व बचाए हुए है, इसमें जरूर कुछ बात है। भारतीय सभ्यता ने विश्व का मार्गदर्शन किया है। हमारे शास्त्रों से ही विश्व ने चलना सीखा है। भारत के वेद हजार साल पुराने हैं और उससे भी अधिक पुराने विश्व शासक अखंड भारत के संस्थापक चक्रवर्ती सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य के पौत्र सम्राट अशोक मौर्य द्वारा बनवाए स्तंभ, स्तूप, अभिलेख और विष्णुगुप्त मौर्य चाणक्य नीति है।
और पूरे विश्व ने इन्हीं शास्त्रों और मौर्य नीतियों का अनुसरण किया है। विज्ञान हो या फिर ब्रह्मांड तकनीकी हो, फिर धर्म, सभी बातें आपके भारत के इतिहास में सबसे पहले मिल जाएंगी। विज्ञान की बात करें, जहाज जैसी चीज़ें महान भारत में मिलती हैं। परमाणु अस्त्र शस्त्र भी आपको वेदों में मिलते हैं। लेकिन निराशाजनक बात यह है कि किताबों में भारत को गरीब और अनपढ़ बताया गया है। भारत का झूठा इतिहास किताबों में लिखा गया है। भारत को वामपंथियों ने सांप और नट जादूगरों का देश बताया है। लेकिन असल में भारत का सच्चा इतिहास विष्णुगुप्त मौर्य, चाणक्य, चंद्रगुप्त मौर्य और बौद्ध पर आधारित है। यहाँ सपेरों का इतिहास नहीं बल्कि मंगल, सूरज और चांद तारों की हैरान करने वाली रहस्यमयी बातें बताई गई हैं। भारत ने शून्य का आविष्कार किया है और सौर ऊर्जा की बातें 2000 साल पहले भारत में बताई गई हैं। असल में अब आवश्यकता यह है कि भारत के सच्चे इतिहास को फिर से एक किया जाए और हमारी आने वाली पीढ़ियों को पढ़ाया जाए ताकि भारत एक बार फिर से विश्व गुरु बन सके। मित्रों, मैं चाहता हूं कि आप लोग यह वीडियो अपने सगे संबंधियों और मित्रों से ज़रूर शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें और सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन है उस पर क्लिक करें ताकि हमारे आने वाले वीडियो की जानकारी आपको आसानी से मिल जाए। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, अपने आसपास साफ सफाई रखें। सत्यमेव जयते, जय जय भारत, जय मौर्य वंश, अखंड भारत।